अगर वो factors आप अपने दिमाग में रखतर के चलते हो तो आपको 100% sure short जो उसमें देखने को वो diagnose करने का मुका मिलेगा मगर हमें पता चल जाता है temperamental study से कि वो person 100% lymphatic है तो आप पाएंगे कि यह जो हमारी middle finger है यह हमारी lymphatic system को denote करती है यह उसको show करती है इसके दोर जा observation की जाने वाली है वो यह बताएगी कि इसके अंदर हमें lymph को study करना है और index finger यह index finger हमारी तरजनी अंगूटे के साथ की इसको हम बोलते हैं blood denotion यानि कि यह blood को denote करेगी जिसके माद्यम से हम study करेंगे blood की राइट अब दोनों उंगलियों के माद्यम से हम कैसे उस point तक pulse कैसे हम read करते हैं अब उसकी तरफ को हम बढ़ रहे हैं इंडेक्स finger को नीचे इसके बिलकुल equal level तक लेकर के इस तरीके से पहले कैसी इसकी presentation यह अब इसको equal level किया तो क्या होगा कि आपका जो जो मिडल मिडल फिंगर है यह हमारी index finger के उपर आगे वाले बूजा है बाजू है इस बाजू में हमारी दो हटी हैं एक होती है अलना और दूसरी होती है रेडियस जो हमारी अलना रहती है वो हमारी लिटल फिंगर की तरफ को रहती है यह जो लिटल फिंगर है यह हलका सा उबार एक गिटी नुमा यह स्टीलोइड प्रोसेस ओफ अलना यह अलनार प्रोसेस ह इसके उपर जो मेरी लग रही है और दूसर तरफ अंगुठा यह इसके नीचे जो आने वाली हड़ी है उसको उलते रेडियस ओन जो रेडियस ओन का इससा अगर आप इसको देखेंगे हलका सा खटा आएगा खटे के आगे हलका सा इसका अपीरेंस जो जो अपीरेंस है जिस सिलोइड प्रोसेस और रेडियस अब जब अंगूठे की तरब को यह रेडियस आई तो इसके नीचे जो इसके ऊपर जो इसको ट्रिब्यूटरी नर्व है उसको हम बोलते हैं रेडियल नर्व रेडियल बेन जो रेडियल बेन हमारी जो इसके अंदर रहती है हमने उसको अब कर सकते हो वह थोड़ा सा अभार देखने को मिलेगा उस उभार से लगव से सवा संटीमेटर फ्र आगे चलों करके हम हमेशा नर्व के उपर को मली हम पेशन की नर्व ऐसे पकड़ते हैं तो चौन को चेक करने के लिए चाहे हमें उसके बारे में निरी है जा नहीं है मग prol abaster उसकी नर्व जूरूर पकड़ते हैं ऐसे करेंगे हम चेक उसको यही वह नर्व है जिसके उपर हम फिंगर को रखते हैं और अब सिंगर कहां आम ने औने एकर रेडियल नर्व प्रोपर और जब आप इसको रखेंगे तो वहां हमें इंपल्स इंपल्स मैंने धड़कन जो उस नाड़ी की धड़कन है वह आपको ऐसे उसका अभास होगा तक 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 इस तरीके से करके वह आपकी पल्स चल रही होगी अब जब उस अभी मैंने क्या बोला फिंगर की प्रेजंटेशन इको लेवल ओफिंगर सबसे पहले यह मालो रेडियस नर्व है इसके उपर मैंने क्या किया इसको पहले 90 डिगरी को उपर दोनों फिंगर्स को मैंने तिकाया 90 डिगरी बिल्कुल सीधा अब जर्ब करना मैंने पहले मैंने नाड़ी को ढूंडना ह के वर बीप में नाड़ी होते तो दबाना पड़ता है के वर शैलो होती तो उपरी हात रखते ही फिंगर रखते ही वो नाड़ी आपको समझ आनी शुरू हो जाती है अभास होना शुरू हो जाता है पहले आपने क्या किया उस नाड़ी को टैप किया दो तीन चार वार एक कर दबाया शौरण दबाया शौर मझांद चाप कर्के देखा रोक्षा एक लो मिली मिटरे फिर ओदर करके कर देखा लैट राइट करके करेए हमें exact pulse जोन से वो हमारे सामने हमें observe होना शुरू हो जाती है जब ये pulse observe होने शुरू हो जाती है मान लिए ये pulse आगे हमारी फिर इसके angle को change करना है इसके angle को कितना लाना है 90 से 80 to 85 तक इसको down लेकर कहना है पहले 90 परसंट जनी कि right angle फिर उसके pulse मैंने ढूंड ली उसके बाद क्या गिया मैंने इसको 80 से 85 जनी कि 80 to 85 डिगरी के उपर इस angle को लेकर के आता हूं फिर तब तक क्या होगा कि आपके जो नाखून है वो patient की skin से ना टच हो करके आपकी जो उंगलियों के बैप्स हैं ये जो फूल है उंगलियों के आगे ये उसकी नस के उपर आपके नर्व के उपर आना शुरू हो जाते हैं फिर मार्पीड करूंगा पहले 90 डिग्री जब मैंने radial nerve के उपर इसको observation के लिए रखा टटोला मैंने मेरे को नस वो मिल गई धड़कन उसकी मेरे को observe होनी शुरू हो गई उसके बाद मैंने 82-85 डिग्री के उपर अपनी finger का एंगल पहले यह एंगल था अब मैंने क्या किया यह एंगल चेंज करके 80-85 डिग्री बीज में ले करके आ गया यहां तक आपको स्टोरी समझाई मैंने observe करने के लिए रखा उसके बाद मैंने एंगल चेंज करके इन बैप्स के finger की tips के उपर मान करके चलो कि मैं उसकी observation मैंने देख ली यहां तक स्टोरी क्लियर होती है अब आगे जब मैंने finger रख दी वहां से हमारी pulse की calculation observation का एक time start हो जाता है अब वो कैसे होगा जैसे आप द्यान से आप बिना द्यान से उसको पर रखो तो आपको ऐसे लगए कि आपके उंगलियों के नीचे दढ़कन सी आ रही है impulse आ रहा है वह एक केवल यही मातर आप just कर सकते हो कि यहां उसकी impulse आ रही है वो परस परसन जिंदा है है राइट मगर हमने अब इसको डियागनोजिस पर्पस के लिए कैसे इस्तेमाल करना है यह इंपोर्टेंट पॉइंट है मैंने फिर द्वारा जब एंगल चेंज किया 80-85 मैंने अब अंगुठे को अब प्रिजेंटेशन का भी आगोमत तरीका बता दूं यह हमारा थम है जो इंडेक्स फिंगर है हमारी घुवाड छूलडर रहनी चाहिए और जो इंडेक्स फिंगर है यह तोकी 灅ज़र्वेशन सही नहीं होगी फिर द्वारा देहां से सुन लें जो finger का presentation आपका है जो ये हमारी index finger है ये toward thumb रहनी चाहिए और उसके बाद जो middle finger है ये toward shoulder रहनी चाहिए इसको मैंने observe करके अब मैंने अंगूठे से ये देखिए अंगूठे से मैंने इसको थोड़ा सा support देने के लिए इसको मैंने पकड़ ल कर दी तो दोस्तों अब उस प्लेस को जिस प्लेस पे वो पल्स आपको 100% अब्जर्वेट हुई उस प्लेस को आपको उठाना नहीं है जब तक final diagnose उस patient का नहीं हो जाता है आप यह नहीं कर सकते हैं कि एक बाद एक बार आपने उसको पल्स को रखा और उसके बाद थोड़ी उसको एक बार जब हमने fingers को stick कर दिया एक जगा place कर दिया तो दोस्तों उसके बाद उसको हटाना तभी है जब हम final diagnose कर देंगे अब आपको यह भी पता चल गया कि finger की position कैसे हमने लेनी है radiant nerve के उपर 90 गवाद 80 to 85 degree और उसकी बैप्स के उपर जो एक बार position हमने ले ली उसको फिर अंगूठे के साथ नीचे से थोड़ी सी बाजू को support देने के लिए जैसे यह मैं यह support दे रहा हूं हलकी support देने के लिए ताकि अकेले finger रखेंगे तो यह plus minus इसका pressure हो सकता है अब मैंने किया इसको हलका नीचे से support दिया अब मैंने observe करना शुरू किया क्या observation स्टाट की मिले मैंने देखा ध्यान से इसकर मेरे मेरा जो द्यान है मेरे जो focus है वह मेरी त्रिकटी यह जो हमारी आंखे और इसका अगैश का उपर आगी जब मैंने इसको अफ्जर्व करना शुरू करना फिर जब मैं द्यान से देखूंगा अब दो तीन चार वार ऐसे फिंगर को प्लस में नीचे और उपर करके देखिए दबाओ शोड़ो दबाओ शोड़ो दबाओ शोड़ो तो आपको पता लगेगा कि दोनों में से किसी एक फिंगर के नीचे कि दोनों में से किसी एक फिंगर के नीचे आपकी ओंव अन्यखकाय आपको ज्यादा इहसास होगा जैसे मालू मैंने ये रखी oppa कि मेरे दिख्यके उंपर मेरे दिल की दर्कन आ रही है ज़्यदा रइट और मैंने देखा की मिडल्ट के उपर काम ओ रही है अब मैंने झाल पर फिंगर प्लेस कर दी तो चिस विंगर पे सबसे ज़्यक्त मेर्ट मैंसूस हो लिए मैं उसक invi po और मैंने प्लेस नहीं प्निये मैं उसके वांग मैंने क्या किया इस फिंगर को अबसर्ब करना शुरू किया ठीक है वह अब कि इसके भी तीन पॉइंट अफजर्ब करूंगा वो क्या तीन पॉइंट है उसके बारे में थोड़ा से मैं आप से चर्चा करता हूं कि इन दोनों फिंगर में तीन दाराओं को हम मापेंगे जो थम की तर्फ से हम स्टार्टिंग करेंगे दारा की जहां से हमारी उंगली का नाखुन मास से अलग होता है वहां से लेकर के एक चड़ाई आपको देखने को मिलेगी टिप तक आने के लिए राइट इस जो यह पहली चड़ाई होती है इसको हम बोलते हैं धारा नंबर एक जब मनिस्कस म एन आईसी यूएस मनिस्कस नंबर बड उसके बाद जैसे डिलांग एक नंबर ख़तम हुई दो नंबर डिलांग टेक आफ देख रहे है ते लगान एक स्टार्ट होती है उत्राई टिप्स नंबर तीन एक नंबर धारा मैस्क् यह ब्लड का यूटिलाइजर दारा नमबर तीन ब्लड का प्युरिफाइड इसी तरीके से सेगंड इंडेक्स के साथ की पहली चड़ाई रहा नाखुन से लेकर के टिप तक इसको बोढ़ा नमबर एक मिनेस्कुस नमबर मानों मिडल फिंगर यह क्या होगी रसको बनाने वा सिस्टम नंबर दो टिप ओफ दा मिडल फिंगर धारा नंबर दो मनिस्कस नंबर टू इसके उपर उसको लेंफ को यूट्राइज करने वाले अंगवा तंतर तीन नंबर के उपर हमारी जो धारा है इसको हम बोलते हैं लेफ एक्सक्रीटर जा लेफ प्यूरिफायर आर्गन और सिस्टम अब क्या एक वात जो लिंफ को बनाने वाला एक नंबर दो नंबर लिंफ को यूट्राइस करने वाला तंतर अब दोनों फिंगर्स की प्रिजंटेशन आपके सामने आ गई ही दोनों फिंगर की यह नंबर क्रमिनिस्कस तemorgen इसक 안돼 मेश हई जी आप स्टार्टिंग साधे जो तो वो काफी आगए जा चुके होंगे उनको हमाध में थोड़ी से इनके लिए वी यहीं में लास्ट पॉइंट में याई इसके अनदर कि ऊसके कीका सकती है हम आपको अडवास में अपने अपनी सट्टी से अप सट्टी कर सकते हैं दोनों चैनलभी यह समीं एक एक नमबर बलडट मैनूफेक्ट्र!.. अब बलड़ मैनूफेक्ट्ररण.. उसमे कौ´ण बोन मारो Shank valve comparing दो नमबर के उपर बलाड स्में कौन कुण से चीज आती यह सबसे बड़ा थंतर है.. कार्डियो वेसिकुलर सिस्टम जिसको हम भोते हैं जो रग्त प्रवाहित करने वाला सिस्टम जो रग्त को यूटिलाइज करने वाला सबसे बड़ा जो सिस्टम है वो हमारा कार्डियो वेसिकुलर सिस्टम जिसके अंदर हार्ट उसका राजा है उसके बाद फिर स्किन है ब् बलट की सप्लाई जाती है वह बलट को यूटलाइज करने वाले अंगवात अंतर कहला team नंबर नट याई आध्ट को लänge र pre-petedर दो ही जेगह किया जा सकता है जो किड्नी के बाध्сят हो बुरे शरी से ऑक्सिजियन शोड़ने foreign body बोला जाता है वो हमारे उस blood deoxygenated blood में आ जाते हैं उन deoxygenated blood को purify करने का काम कौन करते हैं हमारी kidney हमारे गुर्दे उसके वाद जब deoxygenated blood purify form के अंदर aiotic बने कि heart chamber के अंदर पहुंचता है जाकर के तो वहां उस सब्सक्री उससे पहले मिक्स करता है blood के अंदर जब oxygen उसके अंदर चले जाती है तब वह औक्सिजनेटेड ब्लड यह हमारे heart chamber के अंदर पहुंचता है जाकर के जो भी segment उसका रहता है फिर उसके बाद वह heart की supply के थूँ पूरे body को pump किया जाता है cardio vesicular system के तहर इसका मतलूब जो ब्लड को purify करने वाला हमारा आंक बात अंतर है वो तीन नंबर मिनिस्क्रिस के अंदर जोंसा वो आंका जा सकता है उसके बाद middle finger का पहला point endocrinology और lymph producer lymph produce पूरे हमारे glands हमारी यह parotid से लेकर के पिचूटरी से लेकर के thymus से लेकर के thyroid से लेकर के thymus और parathymus को लेकर के फिर उसके बाद हमारी cervical gland को लेकर के axilar gland को लेकर के फिर abdominal gland को लेकर के intestinal gland को लेकर के फिर जो लास्ट gland हमारी हमें देखने को मिलती है सीरी में वह हमारी कहां मिलती है लाज इंटिस्टाइन के अंदर मेजंट्रिक लिंप नोट के रूप में मिलती है जितना हमारा glandular segment है वो सारे का सारा हमारा जो मिडल मिडल फिंगर का एक नंबर मिनिस्कस है इसके अंदर उसको हम आंगते हैं फिर उसके बाद उस लिंफ को यूटिलाइज करने वाला अंगवत अंतर जैसे हमारे उस जो GIT gastrointestinal ये track हमारे lymph को सबसे ज़्यादा यूटिलाइज करने वाला तंतर है राइट gastrointestinal track जानी कि हमारे lymph से लेकर के हमारे NR कनाल तक जितना हमारा ये system है ये lymph को यूटिलाइज करने में बहुत वड़ा एहम अपना रोल अदा करता है कि दो नंबर मोनिस्कस जो मिडल विंकर किया उसमें हम उसको आंकेंगे इस कंट करता है इसके लावा excretory glands जो की हमारे शरीर में उत्पन होने वाले toxins जो para-subjects है जब foreign body है उनको हमारी blood steam जा फिर हमारी filtration unit kidney तक filtration unit हमारा जो skin तक swishes gland तक पहुंचाने का काम करता है वह excretory system कहलाता है तो तीन नमबर मिनिस्कस के उपर क्या आगया excretory system and purifier of lymph जो lymph को purify करता है अब diagnosis का अगला chapter क्या शुरू होता है इसके अंदर अगर आप देखेंगे जब मैंने check करने के लिए रख लिया मेरे को पता चल गया कि इस finger जो मै तेज मेरे को सुनाई दे रही है तो मैं उस दड़कन को observe करने के लिए मैंने क्या किया अब मैंने यह देखना है कि तीन मनिस्कस जो इसकी index finger की है index finger के नीचे दड़कन आ गई जैं हमारी middle finger के अंदर दड़कन आ गई मगर उसके बाद हमने अगले तीन पॉइंट को भी तो finger ने उठाए फिर मैंने किया एकन नंबर finger की जो middle finger को मेंने किया आएसे एक नंबर जो Grand भी वावास भूल रहा ह है घ्ट मैंने क्या किया धर मिल फिंगर जोपडी मजए लाकिर भूल हुए सब्यसक्रामना है लुए सब्सक्राइब जोड़ करेकं एक दो नुम्बर एक नंबर sì क्छियाixa है एक नंबर एक नंबर दो नंबर और तीन नम्पर मैंने पाया कि एक नंबर की धरकन के साथ मिलती और जो एक नंबर तीन संब मिडल उनलों तर्कनों के साथ्टेली गरती है इसका मतल किल मैंने पकड़ लिया कि index finger के दो नंबर मिनिस्कस की जो धड़कन है वो मेरे को शे के शे point में सबसे ज़्यादा तेज मैसूस हो रही है अब मैंने दो नंबर point उसका माप लिया confusion clear कर लिया उसके बाद फिर मैंने किया कि दो नंबर को मैंने अपनी बुक खोली ठीक है इसका एक चार्ट बनागर कि मैंने अपने टेवल के सामने लगा लिया राइट कि अगर index finger के दो नंबर के उपर क्या-क्या चीज आती है मैंने रेखा उसके अंदर पूरे बॉड़ी को अगर शे वागों में हमने डिवाइड किया था एक दो तीन एक दो तीन शे वागों में अब उसमें से वन अपॉन सिक्स के अंदर आप हम डियागनोसिस की तरफ बढ़ गए हैं हमें इंडे मिडल फिंकर के तीनों पॉइंट के बारे में जाने की जूरत नहीं है अब धटकन ने हमें बता दिया उसकी अब्जर्वेशन ने बता दिया कि जो दो नंबर मिनिस्कस है उसके अंदर उस बुमा इसको चरथ एक निचे एक उनगली नीचे कि पिर मैं इसको सपोर्ट दिया यह ने फार जर्व होनी बंद हो जाती है इतना दवाना है अब मैं आपको डेफ्ट इसकी डेफ्ट जब तक नहीं न अभी अभी पहले क्या था एक नमबर दो नमबर तीन नमबर यह उस पॉइंट तक पहुंचना था कि कौन से सिस्टम और ऑर्गन के अंदर इसकी प्रावलम है इसकी क् यह फिसे अंदर हो रही है तो मैंने वह तो Filth कर लिया अब मैंने वहां तक पोंचना कि क्या ब्लड को ईूट्यलाइज करने वाला तो हर्ट भी है डरड गोंट जूट्याइब बेंस भी है तो हमारी कहां और मापन किया जाएगा इसकी depth, अब मैं depth की बात कर रहा हूँ, अब depth observe करने का मैंने आपको तरीका बताया, कि हमने उसको वहां तक दबाना है, जहां तक उसको धड़कन हमारी उगली के नीचे आने बंद नहीं हो जाते हैं, जब कोई person commonly BP check करता है, तो हम क्या करते हैं, जब pressure उसका बढ़ाते हैं, तो हम मालों 200 तक ले जाते हैं, 210-220 तक ले जाते हैं, और pressure वो तब तक हम बढ़ाते रहते हैं, जब तक स्टेटोस्कोप हमारे क्वाइटल को उपर, स्टेटोस्कोप से जो असकल्टिंग साउंड है, जो असकल्टिंग साउंड है, उसकी जो धड़कन है, वो हमारे को सुनाई देना बंद नहीं कर देती है, तब तक हम उसका pressure उपर करते रहते हैं, फिर दीरे दीरे करके pressure हम lose करते हैं, डाउन करते हैं, जब प्रेशर हम डाउन करते हैं दोस्तों, तो एक टाइम ऐसा आता है कि हमें सबसे पहली मद्दम सी पल्स दिखा, मनले कि अफजर्ब होती है, सुनाई देती है, कानों के अंदर, right, स्टेथोस्कोप के थूप, जो वह पहली पल्स आती है, उसको हम systolic pressure of the human being, जैनि उसको हम माल लेते हैं कि जो उपर का बीपी है, इसका 140, वहां आकर कि हमें पह पतल मत्दम होनी शुरू होती है, उसको हम diastolic pressure के रूप में मापन कर लेते हैं, systolic से diastolic तक हमने pressure release किया न, ऐसे ही सेम उसी position पे हमने एक बार इसको दबार करके पकड़ लिया, फिर हमने इसको हमने साथ साथ हिस्सों में डवाइड करनें दोस्तों, क्योंकि हमने पाया है कि पल्स की एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, शे नंबर, साथ नंबर तक हमारी पल्स की जोंसे वो depth आती है, अब depth मैं किसको बोल रहा हूँ, मैंने जैसे उंगली को दबाया, और उसे मेरे उंगली के नीचे से दड़कन बंद हुई, अब कुल माइनूट, जानि कि एक सेकंड का भी, एक सेकंड के दस में हिस्से का प्रेशर मैंने लूज किया, फार एक्जमपल, मालू मैंने टोटल प्रेशर दिया, दस यूनिट प्रेशर नीचे चला गया, फिर मैंने किया इसको, दस नो पॉइंट, साथ पांच मन की प्रेशर इसका 0.25 प्रेशर को मैंने लूज किया एक नमबर पर ठीक है जैसे मैं दबाने के बाद प्रेशर को पहली बार शोड़ा वो डेफ्ट का एक नमबर कहलाएगा उसके बाद मैंने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जो 7 नमबर आएगा वो बिल्कुल स्किन को टच करने वाला है फिर एक बार सम बाद होई फिर मैंने प्रेशर को धीरे धीरे करके लूज करना शुरू कि अपनी उगली को एक नमबर जैसे मालो एक नमबर दो नमबर तीन नमबर चार नमबर पांच नमबर शे नमबर साथ नमबर पहुंचोगे तो आपका जो टच है वो पल्स की जानिक उस जगा की चम पांच नमबर मैंने रहा कि सब्सका नमबर मैंने चुलिए नपरै शुरू होगी इस में पूरा मैंशन किया गया है मांडू इसमें मनिस्कस नमबर दो गया डिजसे का चार नमबर के अंदर लिखा हुआ है नर्व जहने कि नाडी तंतर राइट तो मैंने फिर द्वारा उसको अबसर्ब किया मैंने देखा तो नों फेरेगवार रख लिए अपने डाउट क्लीर करने के लिए मैंने पाया इंडेक्स में उसकी आई मैंने देखा इंडेक्स को आफकार नमबर चार नमबर पांच नमबर मैं देखा कि चार नमबर के उपर ही उसका जो इंपर्स WHO तीन नमबर जो बढ़ती है अजह होगी ए इसके बंबर कर व츠 वह शयूंबं कर दोब यहां उस बमारी का केंदर है अगर उसने बोला कि एक नंबर है एक नंबर पर दड़कन आपको तेज आई आगे दो नंबर तीन नंबर तक कोई दड़कन कम होती चले गई तो इसके नंबर के अंदर जो उसकी धरतन आई थी मैंने एक नंबर की अपने इसमें बुक में देखा इसके अंदर बिमारी कोंसी है अगर एक नंबर पर आई तो बेन मैंने देखा कि एक नंबर बेन जब आई तो इसका मतलब ब्लड सर्कुलेशन के अंदर जो बेन बेनस सर्कुलेशन हमारा बेन की हमने उसी करेक्टरिस्टिक्स के उपर जाना है अब मेरे को थोड़ी जैसे से आप स्टड़ी करोगे तो आपको यह पता होना चाहिए कि अगर बेन के उपर मेरी इंपल्स आती है तो मेरे को उससे क्या-क्या बिमारियों के बारे में पेशेंट से जानकारी लेनी है मालूमें एक एक ग्जम्पल लेता हूं अगर बेनस के अंदर आपके कहीना कोई प्रॉल्म आई तो बेनस का सबसे पहला फ्रॉल्म f2 Stacy Sverige वाइट्स से अंदर सी हा हमारी सुजन आ जाना और फिलेवाइट्स का जो सबसे बड़ा कौस देखने को मिलता है वह बहों ग्रता है बैरिकोस बेन है स्थाप्orte nay . वहाला प्राइव तक को म lequel सिजाए आपको आपको आम पर देखने को मिलेगा कि पेशन्ट की यहां होती है इसमें पीश उमारी पंडलिये जुंख कार्म मसल्स हैं उसके उपर निली नीलीनस editing और में आने शुरू हो जाती हैं गुच्छे बनने शुरू हो जाते हैं जब आपने पेशेंट की पल्स पगड़ करके डारेक्ट उसको यह बोला कि भी आपकी टांग के नीचे कहीं नसों के गुच्छे तो नहीं नीले रंग के बन रहे हैं वो पता एकदम से आपको क्या बोलेगा हां डोट सब म मेरी उसी चीज की तो मेरी प्रावलम है क्यों नसों में कही के बार इतनी बड़ी तनावट आ जाती है सोजन आ जाती है दर्द आ जाती है वो मेरे लिए असनी हो जाती है तो दोस्तों अब आप फाइनल पॉइंट के ओपर पहुंच चुके हैं आपने जैसे पेशेंट की पल्स पकड़ी टेम्प्रमेंट देखा आप उसके उस पॉइंट को पर पहुंच गए आपने आपको पेशेंट ने नहीं बताया राइट आपने पेशेंट को बताया कि भीया आपको क्या नीचे की टांगों में गुच्छे दो नहीं बने हुए अच्छा मालों उसको बैर द्रदे आनी ठीक है सेकली आप उनसे पूछ सकते हैं कि भीया आपके पूरे श्रीर में दर्दे तो नहीं होती है वह बोले का हां सर अगर उसको ने चलीड़ों नर्वस सिस्टम में आ रहा है नर्व के साथ आ रहा है तो बनेगा आपको अच्छा तीसर जो बैरिकोंस का हो कूछा है तो आप तीसरे अगर व importantes संत इसम्टम में आपको वहता है श्रीर में तरह भी नहीं हो रही है पर आप टीसर नंबर के उपर कूछ सकते हैं कि क्या आपको लेटन सी आतीक है तो नहीं होती है या पिर आपके मस्ते नहीं आपको निकलाए है जाइन लैटन bên खून तो नहीं आता है जब आपने वो पॉइंट पगड़ करके उसको पूछ लिया तो आप क्या वो लेगा पेशन्ट के अंदर वो अगर चीज होगी तो मेजर यह दो तीन हम भी आपका साथ देंगे आजब आप मुंद से बोलें कि सर मैंने यह तो जान लिया कि उसकी पल्स यहां आकर करके अटकी तो आगे हम पता कैसे लेजाएं कि उसमें स्वेशिस ग्लैंड के अंदर कोई प्रॉलम है जा फिर यह पहले तो यह पता होना चाहिए ना आपको कि क इसके संतर के बारे में हम बात करेंगे तो दोस्तों इसी त्रीके से आप उस पॉइंट तक पहुंच जाते हैं जाकर के पल्स के जिस पल्स पे उसका जो पॉइंट बने कि डिजीज का जो सेंटर है डिजीज को पैदा करने का जो सेंटर है उस सेंटर तक पहुंच जाते है अईसे ही फारे क्ग मैंने उंगली रखी मैंने देखा कि मिटल से उपर आगया राइब जय वह मिदल से उपर वहमालो आया वह इंपल्स आ गई तो मैंने क्या किया मैंनेoug को फिर पेले कि पहले कि कि फूट आया जिसको पर धरकन और वहीं रहने दिया जिसको पर धरकन काम आई मैंने उसको उठा लिया ठीक है उसको ठोफ प् richness ओवर चांगा जै कि अब मैंने इंडेक्स में 쉽क्र की सिस्टम के उपर आ घख से छे मैंने किया उसके कुम आपने कि कोशिश30 फिर नइसके मिचा और तक देखा मैंने है कि उसके प्लइक कीरा नजर पर पर क्या चीज़ आ रही है अब देखिए दो डॉक्तर सहीवां यहां दोनों चीज़ों का मैंने दोनों फिंगर के बारे में एक्जम्पल लिया यह संग्वाइन का यह लिंफैटिक का अब के वर क्या होता है अब थर्ट अबरमेंट भी हमारा है वो क्या है मिक्स टेंपर हमारा आता है तो उसमें क्या होता है कि वर दोनों फिंगर के उपर धरकन आपको मैसूस होती है दोनों फिंगर को धरकन मैसूस होगी अब इसमें आपको क्या करना है यह भी पता होना चाहिए इसमें पहले मैं हमेशा इंडेक्स फिंगर को उठा लेता हूं मैं क्या करता क्योंकि अगर जो डॉमिनेंशी यह जिस्मर्जी करेक्टर की रही मगर ब्रिजीज का जो लीडिंग है वो दोनों चैप्टर में जाकर के खतम होगा जैसे मैंने आपको बताया था मैंने किया इंडेक्स फिंगर को उठा लिया उसके बाद मैंने देखा एक नंबर दो नंबर तीन नंबर मैंने मिडल फिंगर के देखा कि एक नंबर पे उसकी धर्कन तेज आई दो नंबर पे एक जैसी और तीन नंबर में एक जैसी है मैंने नोट कर लिए अपनी कॉपी बे कि दो नूंबर फिंगर की एक नूंबर क नूंस किस ज्यादा दर्कन आयी तरहि है फिर में ने इसको रख लिया शेर्ट p कि अपनी मिदल फिंगर उठा लिया इंडेक्स फिंगर को एक नंबर दो नंबर तीन नंबर फिर मैं ने पाया कि मिमार ने नहीं तो चैसाहि और तोड़ी सी दो नंबर और तीन नंबर से ज्यादा थी मानों तीन नंबर के उपर आई मेरी एक नंबर दो नंबर को मैंने शोड़ दिया मैंने नोट कर लिया कि इस परसन के मिडल फिंगर की मनिस्कस नंबर एक में धड़कन आई और इंडेक्स फिंगर की जो मिनिस्कस नंबर तीन है उसको पर इसकी धड़कन अब मैं डिया गया किती मणबर कुमर्फ को उसके हैं इक नंबर दो नंबर जोसकी डैष्ट उसके हैं राइट नोट कर लिया उधर मैंदल फिंगर को रखा मैंने देखा इसका 3 नमबर को पर इसकी धटकन आई थी मैंने उसको भी सान्प नंपर डैपकत पे लिया एक नंबर दो नंबर पांच नंबर ये 6 नंबर साथ नंबर मैंने नेखा इसके तीन नंबर को पर इसकी दर्कन है मैंने क्या अचान्र म् liberty मिटल फिंगर की एक मिनिस्कस की तीन नंबर ये इसका डाइगनोज आ गया उस तरह के आगा इंडेक्स फिंगर की बनलग की मान करके चलो कि एक नंबर की डैफ्ट आई में मिनिस्कस आई उसकी दो नंबर की डैफ्ट के उपर मौने उसका जो हो प्रावलम आगी एक एक्जम्पल यह मैंने जब म नंबर की पांच नंबर पर कौन सा और्गन है मैंने दोनों और्गन साथ में लिख लिए जब लिखे मैंने दोनों की ही कंसल्टेंसी उस पेशेंट से की अगर मेरे को दो नंबर पर पता चला की बोन मार हो है तो मैं बोन मार हो के साथ जुड़े हुए सिम्टम उस पेशें तो मैंने क्या करना मैंने स्टमक के सिंटम उससे डिसकस करने शुरू कर दिये जब आप उसको डिसकस करोगे तो आपको अपने आप क्योंकि आपने उस पेशेंट की दुखती रख के उपर हाथ रख दिया आपने उसी पॉइंट के बारे में डिसक्स करना शुरू कर दिया जो पॉइंट आपको उस पेशेंट के अंदर उसको अब्जर्व हो रहे हैं राइट जहां आकर के आपकी पर्स का जो टेक्निसिटी इसको कैसे स्टड़ी करने वह भी आपकी फिनिश होती है अब दोस्तों यहां एक पॉइंट सबसे इंपॉर्टन में बीच में एड़न करना चाहूँगा हम उन रोगों से कैसे अलग हो गए मालों किसी का अल्ट्रसों कुरवाकर क्या है उसमें बताया गया इसके पेट के अंतली के अंदर ख़राबी है इसके लिवर के अंदर खराबी है उसने वो शो कर दिया अब वो डॉक्टर क्या करेंगा वो जिस एरिया में डिफाल्ट मशीन ने बता दिया उसी एरिडा में क्या करेगा treatment देगा राइट मगर जब वो पेशन्ट आपके पास आया अच्छा एक मज़े की बात आपको और नोट होगी कि जब वो टीटमेंट उसको पेट का देंगे आंतलियों का देंगे तो वो पेशन्ट को फोरी तोर के उपर रहा तो मिलती है अब तंग होकर कि आपके आपके नाडी देखते हैं जब आपने यहां करके नाडी देखी तो आपको पता चला कि है वो जो पर वो इंफेक्शन आ कहां से रहा वो इंफेक्शन आपके लिवर से आ रहा है लिवर से आंत्रियों के इंफेक्शन पहुंच रहा है तो जाकर कि आपकी आंत्रियों में उसकी एक्टिवेशन हो रही है आज मैं आपको क्या करने वाला हूं मैं आपका लिवर का टीटमेंट देने वाला हूं उससे आपकी आंठी अपने आप अच्छी और शॉल जाएंगी सब्सक्राइब क्यों हो जाएगा आपको कैसे पता जालेगा कि उसके बाद आधर के फीडवाइक को देगा नहीं वह किसी और रूर में कैसे देगा मालों उसके घर परिवार में कोई और बंदा बुमार हो गया आपके बार क्या बोलेगा भी आल्टरसों तो कुरॉले पर द्वाई अगर सब्सक्राइब करें आपकी बिद्वान की दिया से मैं आज बहुत अच्छा हूं मेरे को कोई दिक्कत नहीं है बट एक चीज है मेरे एक चच्छे का लड़का है उसको भी इस तर्की को को प्रॉलम होई है तो काइनली उसको आप देख ले आपको फीड़वाइक मिल गया पेशन का एक साल के बाद वो एक साल से पेशन बिल्कु ठीक है यह हमारे साथ ड़क्टर जिक्तार से खोली आगे हैं इस अब नमस्कार नमस्कार इस अब मैं आपको दुबारा मैं कर्श्ट दे रहा हूं कि कल तो आपकी जरनी के बारे में हमने थोड़ा जानी की कोशिश क अब जरने की Tithya अभी आज आपकी डिशीпер को अपर ऊसरके लिवर्स का उपर आप ने बहुत बड़ी अ-बड़ी काम किया है और आप मैकसिमिन लिवर्स हैरोसिस लेसिस के अंदर विह काम कर रहे हैं आप यह बताए कि आपको से अदर उप प्सक्रेशिष सबसे हमारे डॉक्टर साहलान को बताना चाहेंगे फूर साब बताइए अ कि नवजो ता वह नवजो था नवजो है नवजो था वाजमादोगय थी भई आरी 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 है दॉर्ट साब अबाज आरी है आयो कमाटा सब्सक्राइब जा रही है तर किसी दा नहीं है लाजी डिस्टेर वा नहीं है सब्सक्राइब तो अड़ी अवाज आ रही है तो जैसे नियू शर्मा जी हमारे सीनियर जिनकी बदावत हम इस लेवल पर पहुंचे हैं कि आज दिवर कैंसर दिवर स्राइस जैसे जो रोगी ठीक हो रहे हैं तो जैसे शर्मा जी पूर रहे थे कि लिवर स्राइसस के बहुत अच्छे रिजाट है जिसमें अगर टीट्मेंट की बात करें तो टीट्मेंट वही है वही मेडिसन है सिर्फ जहां पर स्लेक्शन की बात होती है तो वहां पर हम S3 के साथ में बिल्यू लेक्ट्रूड और C3 के साथ में ग्रीन लेक्ट्रूड और कहीं कहीं इसको जो चैंज करके साथ साथ जहां पर मुझे लगा कि इन्फेक्शन जो काफी जदा उसकी जो पहुंची हुई है जैसे की फाइब्रो स्कैन करवाते हैं तो फाइब्रो स्कैन के अंदर देखने को मिलता है कई वाल कि उसकी स्कोरिंग है तो जैसे जो हमें 4.5 के सम्थिंग चाहिए होती है प महां पर हमने एस वन डव्यूई और सीवन की ग्रीन और इसके साथ में एफ वन जो है तीनों को डी फोर के अंदर अल्टरेट में दिया साथ में हमारा जो पेटेंट आता है मिनो सेंट और उसी के साथ में डीव ऐसार तो यह देने से जो हमें बहुत अच्छे अर्जट मिल अच्छे हां जहां पर देखा कि लिवर श्राइस के अंदर पेट के अंदर आसाइटरस की प्रॉल्म है जा प्लूर्ट जो हो चुका है तो वहां पर हम एस वन और डव्यू या ब्लू और इसी के साथ में नेक्स्ट जो है सीटन वेनमन और यह येलो यह डीव के अंदर दे टाइट करके जो सीस एवल्यू को देते हैं लोग उसमें जैसे टीडियस ये कुछ टी मैं आट जो हम लिवर स्टायास के पेशिंट्स में देते हैं चाहे वह साथ हो चाहे वह बिना साथ हो तो यह डाट साथ हो बार जो ठीटमें को मैंने दिया है इसमें वेरे को बहुत अच्छे लिए कि अपने बेटी को किस लेवल से और कहां तक पहुंच गया था उस वक्त आपने क्या कुछ लिए टीटमेंट के लिए और आपको उसमें क्या रिस्पोंस बिला और कितने दनके अंदर आपने बेटी को ठीकिया देखिए यह काफी क्रिटिकल लग रहा था क्योंकि मेरी बेटी नर्सिंग की स्टूरंट थी मोस्वाल मोंदाई वस्वाल होस्पिडल लुद्याना में तो उस वक्त उनकी ट्रेनिं क्या था कि इंफेक्शन इतनी जाथ फैल गी ती जिसमें जॉंडिस एट प्लस बिलीरूपन जो था वो एट प्लस हो गया था और इसी के साथ में जो उनका ओटी था वो आटी सो सो एट डबल जिरू और पीटी जो था वो था फोर फाइब एट फाइब संस्थिंग ऐसे देखके मेरे को भी एक बार लगा था कि यह केस प्रॉलम में है क्योंकि जो बच्चे का चेर्गा था उसका जो कलर है काले पर में जा रहा था और फिर भी डाटर सिंजीब सर्माजी से दिस्क्राइब के बाद में उनको टीटमेंट दिया और टीटमेंट देने के मलब सेकंडे अस्टे सेकंडे जब चेक करवाया तो जो ओटी पीटी पीटी का काफी जो है लगभग आधे के बीच में आ चुका था और जोंडिस का ल चाहिए जो प्लाइए किया थोड़ा सा भोवी आप जिकर करना चाहें उस वाक्त दिया था बच्चे को एस था और येलो लग्यू और एस तर्फ के साथ में सी सैवंटीन ये डी सिक्स लाइटर में दिया था और इसे के साथ में जो है अलवन एक अलग से जलूशन बढ़ा नेगाटन एसाथ और लिव एसाथ ये भी दोनों अलटिनेट करके उसको बार बार जो है जो है रिपीटर डोज के दूप में दिया था जैसे एक एगंटे के बाद में हम लोग सुबे से शाम तक वो डोज देते रहे हैं तो इसी से ये जो केस था वो संभव हो गा है क्यों है और एक वाक्या पताना चाहूंगा क्योंकि उस्वाल महांत आई को जो उनके एक खनीशन थी कि जो बच्चे घर पर जाते तो उनको जो है फिटनेस मेडिकल के साथिपर चाहिए रहता है तो मैंने बेटे का और बीटी को दोनों का सीवरा उस्पर बेजा क्योंकि वहां आप एक मेरे जानकार थे डॉक्टर तो मैंने का कि आप चले जाओ और ये रिपोर्ट साथ मिले जाओ तो उनसे एक मतलब लीव के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट बनाग लो जैसे हमने रिपोर्ट से दिये तो एक दम बच्चे को बोले कि अपने जल्दी से जल्दी पेर ब अपने बनाग तो मैंने का यह स्योंग देरा हूं और इसे काफी बैख रहा है ले इसा और इसा ने जाएं कि एफ फटापट एमूरेस बलागी तो मैंने पीड़ दाटर शर्मजी से बात की वेका दर्सम इस तरह से बोले तो शर्मजी ने मुझे बुरा सियोग दिया और कि लिए वाकिए केस इस तरह का था उसके बाद इतने वी डिवर से लेट आप इसके साथ में और भी चाहिए तो अच्छे से मैंने उनको समाला करेंगे मगर आपका जो कॉंविडेंस लेवल है वह वहां तक जुरूब जुरूर आना चाहिए जिसमें की आपकी प्रैक्टिस को आगया एंहांसमेंट मिलने में कोई समस्याना है अब मैं फिर पलेट करके उसी पॉइंट के उपर आता हूं मैंने आपको बताना है कि जो पल्स डाइग्नोसिज में हम डेप्ट की बात करते हैं जा फिर हम उसकी एस क इसके उपर लेकर क्या हो अपने वर्साफ को ओपन करो इस फिकर में मैंने मनें मनिसकी कुछ मंले मेरे को पता चलिए कि इंडेक्स फिंगर के एक नंबर मनिस्कस की एक नंबर मनिस्कस में बिमारी का के अंदर है पता चलिए कि पॉन मरो के अंदर इसको फिसकी धरकन आई लिया तो पता चलिए अमेरे को उसको बहों मारों की विजय से ही आगे बढ़ रही है अब मैंने कैसे कि सुनने में आता था ना कि प्राने बैदे लोग क्या बोलते थे प्राने बैदे लोग पंद्रा साल पहले इस पूजिशन में शुरू हुई थी और वही मुमारी धीरे धीरे आपके अंदर घर करते करते आज ये सीरियस पॉइंट को पर आ गई है दोस्तों वो कैसे मापन करते थे अब उस मापने की तरीकों को भी मैं आपसे एक शेयर करने की कोशिश करूँगा एक ग्जांपल लेता हूं यह मैंने हाथ में फ्रैड पकड़ा हुआ है मालोजी एक नंबर मिस्कस का एरिया है लगवक्त तीनों मिस्कस प्वंध घृत तक ही होती है, माल लिजे मैं 0.5 mm का ये इतना एरिया है, अब मैंने इसमें As of disease वो मैने calculate करनी है, माल लो for example इस पूरे पूरे हिस्से को 0.5 mm के हिस्से को, आदे सेंटीमेंटर के हिस्से को, मैंने equal 10 पार्ट में डवाइड करना है दस वागों में जैसे मा लिए एक दो तीन चार पांच छे सए आठ नो दस यह आ गए इससका मैं 10 इसको मैं डवाइड कर लिया इसका एक हिस्सा मेरी एक कि एक हिस्से एक साल्ट को दस के साथ ड़ाइक कर लिया कितने इक आपकी एक हिस्सा चार साल के बराबर आ गया उसकी खीमत एक हिस्से की वैल्यू कितनी आ गीडियू चार साल गे बराबर राइट अब मैंने क्या किया जो जान मनिस्कस है जो मैंने एक मिनिस्कस को दस वागों में डिवाइड किया अब मैंने जब अपनी उगली को रखा तो मैंने रखा एक एक नमबर ऐसे एक नमबर दो नमबर तीन नमबर चार नमबर पांच नमबर शे नमबर साथ नमबर आठ नमबर नो नमबर दस नमबर मैंने पूरे मिनिस्कस को दस वागों में बाट लिया अपने दिमाग के उस्सार उसमें कोई mathematical मलेकी division नहीं है यह आपको ही उतनी मनिसकस को 10 वागों में अपने तरीके से बाटना है आप mathematical तरीके से यही कर सकते हैं अगर इतना सा हिस्सा हमारी उसका 5 mm के करीब का हिस्सा है तो उसी 5 mm के हिससे को 10 बागों में बाठना है धूसको रखने कह जैसे डेप्ट को मापने का तरीम का तरीका था बिल्कुल माईनूड प्रसर रलीज이스 करना उसी तरीके तरह को 맞는 डिस्टेंस माइनूड डिस्टेंस इहां चुछ से आमें किस कर 31 см जो हमारा मिनिस्कस यहां से शुरू होती है उससे हमें मिनिस्कस नमबर 2 के पॉइंट तक जाना है मिनिस्कस नमबर 2 यहां शुरू होती है वहां तक के हिस्सों को 10 बागों में ड्वाइड करना है मानो अब मैंने क्या किया जब इसको ड्वाया एक नमबर, दो नमबर, तीन नमबर, चार नमबर, पांच नमबर, शे नमबर, साथ नमबर, आठ नमबर, नो नमबर, दस नमबर, दस नमबर बिलको टिप के पास आ गया, अब ये तो टिप, ये टिप का पॉइंट है, मगर इस लेवल तक जो सब वो टिप से पहले रह गया, और यहां से में इसके स्टार्ट हुई एक नमबर, दो नमबर, तीन नमबर, चार नमबर, पांच नमबर, शे नमबर मैंने पाया कि शे नमबर के उपर जा करके जो उस पल्स की इंपल्स है वो उतनी टोन से मेरे को महसूस हो रही है जितनी टोन से इस finger के नीचे pulse observe हो रही थी फिर दबारा सुनो मैंने जब 10 point को एक number, दो number, तीन number चार number आगे मैंने बढ़ना शुरू किया space को distance को शोड़ना शुरू किया तो मैंने देखा कि 6 number के उपर जाकर के उतनी ही धड़कन आई जितनी धड़कन उस उली के नीचे मैंने starting में उस minuscus के नीचे महसूस की थी अब 6 number पे आई अब 6 number को मैंने multiply किया जो मेरी उस मरीज की फलांक आया था उसकी उमर को 10 के साथ divide करने उपर उसकी उमर थी 40 साल उसका फलांक आया 4 मैंने 4 को 6 number जिस minuscus पे वो धड़कन आयी मैंने उसके साथ उसको multiply कर दिया कितना गया 6 चोगे 24 6 4 जा 24 अब 24 उसका नंबर आ गया उस नंबर को वो कितने आया 24 साल हुए वो 4 साल का एक नंबर था 6 multiply किया तो 6 चोगे 24 मैंने उसको 40 में से कम कर दिया कितना किया मैंने 40 में से 24 को कम कर दिया और कितना बच गया 16 मैंने उस person को बोला कि तू अपनी 24 साल पहले 16 साल की उमर में चला जा 16 साल से 2 नीचे 14 16 साल से 2 उपर plus minus लेना होता 2 तो मैंने उसको बोला 14 साल से लेकर के 12 साल के बीच में यह तेरा जो चार साल का अर्सा रहा इस दोरान क्या तेरे को तेरे साथ कोई ऐसी बिमारी तेरे को मैं उस वक्त हुई जो कि माननों मैंने उसका लिवर डाइगनोज किया मैं बोन बारो के बारे बारे लिए उससे जिकर करूँगा क्या तेरे को 15-16, 14-15-16 साल के अंदर क्या उस वक्त भी ये समस्या हुई थी वो आपको करेगा, वो बताएगा हाँ उस वक्त भी मेरे को थोड़ी सी प्रॉलम हुई थी मैं कम से कम भी एक मीन वर मैंने टीटमेंट लिया था फिर उसके बाद मैं बिल्कुल ठीक हो गया फिर आगर के आज ये पैदा हुई आप उसको कह सकते हैं कि वहिया ये जो तेरी बिमारी शुरू हुई थी ये सोल में साल में ही शुरू होगी थी मगर उस वक्त ये बिमारी मेडिसन से सप्रेस होगी थी आज ये दवारा से पैदा हुई है तो इसका मतलब क्या है कि आपको उस इनिशल डिजीज पे फोकस करना है उसी इनिशल पॉइंट पे फोकस करना है जिस पॉइंट पे वह भुमारी उसको आई थी तो अब क्या हो गया आपने उसको बता दिया कि किस age में जा करके वो उसको समस्या पैदा हुई थी यहां से आप उसकी age को भी calculate कर सकते है कि किस age में, age में उमर की बात नहीं करना हूँ उमर calculate करने का कोई parameter किसी doctor के पास नहीं हो सकता है बट जो उसकी आज की उमर है, उसके मताबद मैं ये देख सकता हूँ कि उसको माल लो, मैंने चक किया ऐक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँ किया, शेह नंबर, साथ नंबर, आठ नंबर, दसने नंबर में उपर आखен के मेने को पता चला कि इस धंळकन उस लेबल की है, फिर मैं उसको करूंगा, दस्यों के चालिस तो इसका बिमारी 40 को 40 से कम किया 0 इसका मतल को उसकी यह करंटीर अब भी यह समस्या हुई है आज की डेट में तर जावा ऑलेगे कि नहीं आपकी समस्या ज़्यादा परानी भी लगनी रही है बस हलका सा मैंने मालिश मूलिश की घर के अंदर ही तो वो ठीक होगी मैंने प्रवाह नहीं मारी फिर उसके बाद दोबारा कोई महीने के बाद फिर दोबारा हुई अब तो तीसरी चोती बार अटेक हो गया यह पिछले 6 मीने में तब मैंने वहले चलो मैं डॉक्टर को चेक क करना है कि यह दुमारी उस वक्त व्यों से वो इस अंग की इस कारेशली के कारण पैदा हुई तब जाकर कि आपने उसको वो ट्रीटमेंट देना है राइट सर दोस्तों इसके साथ मैंने अब पहले मैंने डेफ्ट चेक करने तक शोड़ा था साथ पॉइंट की अब मैंने एस ओफ डिजीज औरिजन ओफ डिजीज को स्टड़ी करना का आपको एक पैटर्न बताया पर मैं इस लेक्टर को आज के ओवरोल लेक्टर को मैं कॉंक्लूड करूंगा दोस्तों जो नेल जो तो पराने लोग हैं वो एस कालकुलेशन के तरफ अपना ध्यान के अंदरित कर सकते हैं मगर जो बिल्कुल न्यू कमर है जिनको पल्स अकोर्डिंग टू एलेक्ट्रोंपथी आज पहली बार उन्होंने अटेंड की है मैं उन्से रिक्वेस्ट करूंगा वो सबसे पहले अपने शे पॉइंट को पर फोकस करें एक नंबर दो नंबर और तीन नंबर सबस को यहां तक कि सड़ी एक नंबर तीन नंबर एक नंबर दो नंबर तीन नंबर जब आपको शे में से कोई कि एक सेग्मेंट पता चल जाता है तो आपको उसकी डेफ्ट में जाने से पहले पहले अपने आपका एक्स्पीरियंस इनी शेयर पॉइंट को एलोकेट करने के लिए अपनी एनर्जी को लगाना है क्योंकि स्टार्टिंग में एकदम से आप डेफ्ट की तरफ ज्यादा ध को प्चुछी तरफ उसमें आपको पांचमी सीड़ी को टच कर सकते हैं इसी तरिके से में आपको अड्वाइज कर रहा हूं कि जो न्योगामर है वह पहले इन इस सिप्ट को एलोकेट करना सीखें जब शेय में से एक पॉइंट आपको पता चल गया कि दो नमबर एक नमबर की फिंगर में दो नमबर मनिस्कस के उपर ही सारी आ रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको उस सेगमेंट की चार पांच चीजियों के बारे में पेशन्से डिसकस करना है कंसल्ट करना है उसको बाते पूछनी है और बतानी है तो वहां से भी 3-4-5 ज़्यादा से ज़्यादा मेरे मन मैं एक्सपर्ट के तोर के उपर मैं पेशन्से तीन ज़्याद पांच कोश्चन करता हूँगा उसको तीन ज़्याद पांच कोश्चन बताता हूँगा आप 10-15 कर लेंगे कोई फर्म नहीं पढ़ने बाला मगर यह सारी प्रक्रिया आपकी डेड़ मिनट से लेकर 3-3 मिनट के अंदर खत्म हो जाती है ज्यादा से ज्यादी टाइम लगेगा आपको स्टार्टिंग में 5-7 मिनट इससे उपर टाइम नहीं लगता है अब मैं दोस्तो आज के लेक्सर को जहां एक कंक्लूजन देते हुए दोनों लेक्सर को मैं साथ में टाइब कर रहा हूँ अब मैंने टेंपरामेंट कल जो आपको बताया था उसकी पूरी मैंने टीन चीज़ों की टीन टेमरेमेंट की स्टडी उसको मैंने पॉर्स लीक्टेनकीस के साथ आज के इस lecture को मैं बिराम देता हूँ